देखो आने में कितना बिलंब कर दिया ठीजिक हड़राबाद की भीड भार में फसना यानी श्वाहा बोड के सामने रुकना बहुत शुब होता है अंदिश्वस देखा इसी वज़ा से आज तक हम पिछड़े हुए हैं कटूश रक्या है शादी बड़े शहर में हो रही है त अरिया बुजुर्गलक सुनते का अरे थोड़ा आराम से अनपूर्ना कैटरिंग्स के लिए शुद्ध और स्वादिस्थ भोजन दोनों फ्रंट टायर्स हैं तो संस्कार और संस्कृती बैक टायर्स हैं हमेशा ये बात याद रखना और स्वादिस्थ भी अधिस्थ परफॉर्मेंस मैत्री और वुट्भी हस्बेंट डीडील जेके शारुक और काजल की तरह एंट्री मारेंगे ये सब नहीं होने वाला वाट शादी से पहले हमें एक दूसरे को देखना मना है क्योंकि हमारी कुंडली में दोश है पहले कु अधिर्वालों को मनाओ डायर्क भाग के शादी कर लो ये सब मुझ से नहीं होता यू मीन सिर्फ इंस्टरग्राम पे फोटो देखके हां कर दी अक्षिली मेरा इंस्टरग्राम पे अकाउंट भी नहीं है वाट आज के जनरेशन में लोग टेस्ट्राइव के बिना कार भी लेकर सीधा जाकर श्वाहा कर दे आपका प्यार जोटा है को वेंकट अंकल आउंटी तरह यहां आये तो क्या बोल रहा है क्या बात है होने वाला दूला आपका सुपुर्टर विगनेश्वरकुमार उनली उनली तो नहीं मानता विवाहा से पूर्व कन्या के दर्शन का इ आप चिंता मत कीज़े चपडगंजो तुमारे बिना भी हम खाना बना लेंगे तुम बस इस बैल के नचल कसके रखो इसकी नियत ना हटे इसलिए रोमिंग नेटवरक की तरह ही से पकड़ कर रखूंगा एट एनी को आस्ते यू केनोट सी हर बिफॉर्ट अपने दिमाग म मेरी बात सुनी यार मैथिली मुझे हर एक सेकंड में मैसेज भेज रही है वह मुझे देखना चाहती है तो एक मिनिट के लिए कमर की घंटी अटा मैं अपने दिल की घंटी बजा क्या आखा हूं बंटा है सब संभालोंगी चौप उसने तत्काल होटेल के तालाब में आने को कहा पर यहां ना कोई पानी में नहां रहा है ना कपड़े धो रहा है तालाब किनारे अक्सर किशोर किशोरियां गुटर्गू करते हैं अवश्य वो भी गाउं की शर्मीली करना होगी हुआ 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 है हुआ हुआ है सुमे यही रूफिस होही आ ही वेई ड़ क्या हुए कहीं पंडी जी की बात सच ने निकले अरे मैडम, ये क्या कर रही हैं आप, होने वाली दुलन शादी के जोड़े में अच्छी लगती है, ये स्विमिंग सूट में आने का क्या मतलब है लेकिन दो दिन में तो शादी होने वाली है, तो अगर आपकी पोशाक इतना ध्यान विचलीद करें, तो हमारे समाज पर इसका क्या असर होगा क्या बात है, ये लड़का तो शरीफ निकला, ये फिसलने वाला नहीं है किसी व्यक्ति को जानने के लिए एक दूसरे के सामने दिल के द्वार खोलने चाहिए, उसके लिए वस्तर भी खोलने पढ़ते हैं, इसका ज्यान होता, तो तुमसे मिलने कदाप भी नहीं आता तुमने तो मेरी आखे खोल दी, अब बैट जाए, ये ज्रेस ठीक है तुमसे कुछ पर्सनल सवाल पूछने हैं, मेरे उत्तर से तुम्हारे साथ समाज को भी ज्यान के गुट्टी प्रदान होगी, आरम करो, क्या तुम घाना पका लेते हो, कैसा विचित्र प्रश्ण है, व्यंजन बनाने का विशेशज्य हूँ, तुम बना लेती हो, ठीक चा है, लेकिन हींग, वो कहा है, हींग पी चाहिए, हाँ, बिना हींग के लेमन राइज बनाओगी, सीधा नर्क लोक में जाओगी, सिक्की हुई मूंपली, वो भी भूल गई, नेक्स क्वेश्चन, बच्चों के बारे में क्या थोट्स है, नेक विचार है, बच्चे भगवा नो सॉक्स, मन करेगा तो तुम्हें जूते भी पैनाओगी मैं, अच्छा, मैंने जितना सोचा था, उससे डबल डॉमिनेटिंग हो, अभी के अभी जाके आंटी को सावधान करना होगा, तुम जैसी लड़कियों से हमारे समाज पर पुरा असर पड़ेगा, एक्चुली, दुल्हा मैं हूँ, और दुल्हा मैं हूँ, अँढ़ हो, अभी कि डबलत जेरो वनक्स ट्रीपन लन क्यों पर्सुनल नम्बर है, मिस्कॉल देना, दौडा चला होँगा, पैस सीर, मुझे बहुत टेंशन हो रही है, अगर टेंशन वरही हैं, अगरे तेंशन हो रही है, अ तो फोन लगाना बंटा है बोलो मैं तू क्या तू मुझसे अभी मिल सकते हो वेल्कम सर वेल्कम अपना सलमान खान वाला रूप भी दिखाए न तो फिर येलो तूने तो कहा था ये सलमान लगी ये तो पान वाला लग रहा है चुप कर दो इसे शास्त्री विगनेश्वर शास्त्री नाम तो सुना होगा है इसलिए एच्चुना होगा क्या कर रहा है पे गरीबों के शारुख खान आधी रात को गार्डन में नंगा घुम्रे मलेरिया से मरेगा क्या इसका हमारे समाज पर क्या असर पड़ेगा तुझे तो शकल भी नहीं दिखानी चाहिए तू पूरा का पूरा शो दिखाने आगया हे हे दो दिन में इनकी शादी होने वाली है क्या दिक्कत है तुम्हें इस पंडित की पर्मिशन की कोई जरुरत नहीं है शास्त्रा अनुमती दे तो भी शास्त्री स्वीकृति नहीं देगा अंकल आंटी को इसके बारे में बताया न तो एक सेकंड में शादी कैंसल हो मैं तुम्हें खूबसूरत नहीं लगती मेरी फिकर अच्छी नहीं है क्या फिकर अच्छी क्यों नहीं है तुम्हारी फिकर देखकर तो मेरा स्वाहा हो गया है तुम्हें स्विमिंग पूल में देखा तो ये क्या ये मेरी मदद कर रहा या खुद मुझे ले रहा है कल हमा इसकी वीकनिस पता चल गई कहल इसे और स्ट्रॉंग डोस दूंगी सबजिया बहुत ताजी लेकर हैं जगू अरे जब इतनी खांशी है तो धुएं के पास क्यों बैठे हो जाके अपनी बेटी के साथ क्यों नहीं रह ले थे अरे आज कल के बेटे अपने माबाप का ख्यान नहीं रखते तो बेटी से क्या उमीद रखें अरे मुफ्त की रोटि है बजिया घर पे डिलिवर हो जाती है बच्चे स्कूल बस से चले जाते हैं मेरे पास करने के लिए कुछ बचा ही नहीं पेटा जगनात टेक्नालोजी की वज़े से आज सब के पास फोन है लेकिन लोगों को करीब लाने के बजाए उन्हें और दूर कर दिया है इसके को जया था कोई मुझे बताएगा या नहीं तुम बताओ यह कॉफी ने बनाई मैं जानना चाहिए यह कॉफी किसने बनाई रट्टू तोते की तरह एक ही प्रश्ण है, मानो कॉफी ना पिला के तुम्हें जहर पिला दिया हो हाँ, कॉफी मैंने बनाई है, अब इस कॉफी को क्या अवार्ड दोगी, आसकर गोस्टू दिस कॉफी येस, ये सिर्फ कॉफी नहीं है, अम्रित है अम्रित ऐसे द्रिश्टी क्यों डाल रही हो, मेरे पास क्यों आ रही हो लज जा रही है क्या का ये क्या बत्तमीजी है, ऐसा करोगी तो हमारे समाज पर इसका क्या असर पड़ेगा कोली के सिक्स मारने पर क्या करते हो, ताली बजाते हैं, और सलमान की टांस पर, सीटी बजाते हैं, और जब कोई अच्छी कॉफी बनाए, तो हम ऐसे तारीफ करते हैं कि ये खीर किसने बनाई है? मैंने बनाई है तुमने बनाई है तुमने बनाई है ये खीर तुम्हें तो गिफ्ट देना पड़ेगा अरे आलसियों सुरियास्त होने से पहले घर पहुंचना है शादी सलट चुकी है तुम लोग अभी तक सामान नहीं समिट पाए हो जग्गु मैं घर जा रहा हूं बेटा अरे इतना काम पड़ा है बीच में छोड़के थोड़ी जा सकते हो हम हाइदरबाद आये हैं न अवश् बेटा जगनात कि बिना मांगे तो मां भी भोजन नहीं परुस्ती लेकिन बिना मेरे मांगे तुमने ये सब कभी कभी अपनों के मन की पीड़ा आँखों से पढ़ लेनी चाहिए वही मैंने किया नहीं जानता कि एक बेटी का बाप होने पर खुश्य मनाओ या दुख जरूर कुछ पाप क कि यह होंगे कि तुम्हारे ने सब बेटा ना पा सका क्या कहना चाहते हैं क्या मैं आपका बेटा नहीं हूँ अगर सच कहूं तो आप माता पिता से भी कहीं बढ़कर हैं अपने हाथों से पाला है मुझे चलता हूं बेटा ध्यान रखिए अज कल चारों और शादियों की धूम मची हुई है लगता है सिर्फ हम दोनों ही कवारे रह गये अब तुम सीधा मुझे की बात कर रही हो तो शरम के मारे स्वाहा हो रही है कायदे शर्माना तो लड़की को चाहिए पूजा की पास इंडिया के बेस्ट फाशन कॉलेज की डिग्री है मास्टर्स के लिए इटली जाएगी या पारस बस ऐसी ही लाइफ है हमारी पूजा की आज खाने का ओडर कहा का है बैंगलोर में बिर्यानी बनानी है या मैंगलोर में में दुवड़ा यही सोच रहे हो न बावरची पंडिट जी एक्चली दिंग इस दूले से तुम्हारा ध्यान हटाने के लिए हमने एक मजाग किया था मेरे लिए एंटर्टेन्मेंट तुम्हारे लिए एंजॉइमेंट हिसाब बराबर हो गया मजाग किया ओ दिल पे छोट लग गई क्या सो तुम्हें फूल बनाने के लिए ये फूल शास्त्री के कानों पे फूल बहुत अच्छा लग रहा है रुको अगर मैं पसंद नहीं हूँ तो मूँ पे बोल दो कि पसंद नहीं हूँ मेरे व्यवसाय परताना मारोगी तो समाच पे क्या प्रभाव पड़ेगा भोजन पकाकर लोगों का पेट भरना छोटा काम कैसे हो सकता है मान पूरणा का प्रसाद खिलाते हैं लोगों को जल नहीं करते तुम्हें सच्चे मन से प्रेम किया और तुमने ठोकर मार के खंडित कर दिया मैं अत्यंत अद्भुत हूं किन्टो तुम ये बात समझ नहीं पाऊगी जब मुझसे दूर जाओगी तब लेमन राइस में पढ़ने वाले हीं की तरह तुम मुझे याद करोगी वाट मेरे पुलाव में फ्राय होने वाले जीरे की आवास की तरह मेरा दिल तुम्हें पु इट शुद नॉट भी लाइक लाइटर एंड वाटर फॉरिनर्स को खाना परोस्ते इंग्लिश सीख ली ग्रामर गलत हो तो माफ करना ग्रामर करेक्ट हो तो तारीफ कर देना गुडबाई शास्त्री कोटी कोटी धन्यवाद दिवी सुनके बहुत सANTोश हुआ माँ जगन्यात का प्रेन चब्दना और जगन्यात क कि अश्मा JaDa से संभा हुआ त pouvर मेरा जीवन सभल हुआ माँ पूरा जीवन सभल हुआ में यह हुँआ हुआ यह नहीं हो जगता यह पूरे सबने जैसा है देखो गुद को खत्म कर लिया इसने क्या कमी थी जो आत्मत्य करनी पड़ी इस जगनात मुझसे आग की गर्मी बर्दास्त नहीं होती करनात मुझसे आत्म मुझसे झात्म म। झाल